Good morning children. Welcome to Kidzara School. Now today we will learn Marigold book standard 4 उसका यूनिट नंबर थ्री जिसका नेम है Nasruddin aim okay let's start तो चलो बच्चों, आपकी बुक का पेज नंबर फोर्टी फोर ओपन करो। ओके हम स्टोरी शुरू करने वाले हैं। चलो स्टोरी का नेम है नसरुद्दीन एम इसकी first line one day Nasruddin was chatting with his friend chatting यानी बातें करना, गपशप करना। एक दिन नसरुद्दीन अपने दोस्तों के साथ बातें कर रहा था। He began to boast boast यानी बड़ाई मारना। उसने बड़ाई मारनी शुरू की। No one can match my skill in archery archery यानी धनुष विद्या। उसने क्या कहा? कोई भी व्यक्ति मेरी धनुष विद्या में बराबरी नहीं कर सकता। I string the bow take aim and shoot the arrow whoosh उसने क्या कहा? मैं धनुष पर तीर चढ़ाता हूँ, निशाना साधता हूँ और तीर चला देता हूँ। फिर उसमें से आवाज़ आती है, whoosh. The arrow is sure to hit right on the target. फिर क्या होता है? एकदम जो निशाना होता है वो सही से लगता है। Hearing his one of his friends immediately brought a bow and arrow. ऐसा सुनकर उसके दोस्तों में से एक दोस्त तुरंत धनुष और कुछ तीर लेकर आया। Giving them to Nasruddin he said उसने नसरुद्दीन को वो दिया। Here Nasruddin take this bow and arrow उसने क्या कहा? ये लो नसरुद्दीन, यह धनुष और तीर। Then pointing towards a target he said aim at aim at that target and shoot an arrow फिर क्या कहा? तब एक निशाने की और उसने इशारा किया और बोला, उस निशाने को देखो और उस पर तीर चलाओ। ऐसा नसरुद्दीन के एक दोस्त ने बोला। फिर क्या हुआ देखो, अभी page number forty five okay? तो पेज नंबर फोर्टी फाइव पर है, Nasruddin held the bow and bow in his hand, strung it aim at the target and shot an arrow. फिर नसरुद्दीन ने क्या कहा? नसरुद्दीन ने अपने हाथों में धनुष लिया, डोरी पर तीर चढ़ाया और निशाना साधा। हूश, ऐसी फिर से आवाज आई। The arrow did not hit the target. फिर क्या हुआ? तीर निशाने पर लगा नहीं।
Instead it fell down somewhere in the middle. उसकी जगह क्या हुआ, वो एरो निशाने पर तो नहीं लगा, बल्कि वहाँ वह कहीं बीच में जाकर गिर गया। हा हा हा। His friend started laughing. उसके सारे फ्रेंड ने ऐसे जोर जोर से हंसना शुरू कर दिया। They said, hey Nasruddin, is this your best aim? क्या यही तुम्हारा अच्छा निशाना है? Oh no, not at all. नहीं, बेशक नहीं। सेड नसरुद्दीन। नसरुद्दीन ने ऐसा कहा। नसरुद्दीन डिफेंडिंग हिमसेल्फ, मतलब उसने अपने बचाव में, डिफेंडिंग यानी बचाव करना, उसके बचाव में ऐसा कहा। This was not my aim, it was Azad aim. उसने क्या कहा, ये मेरा एम, मेरा टारगेट नहीं था, ये तो आज़ाद का टारगेट था। I just show you how Azad shoots an arrow. मैं तो सिर्फ आपको दिखा रहा था कि आज़ाद कैसे तीर चलाता है। Saying this Nasruddin pick up another arrow. ऐसा कहकर उसने नसरुद्दीन ने दूसरा एरो लिया। Once again he strung the bow, aim at the target and shot the arrow. फिर से उसने तीर चढ़ाया। This time arrow fell a little further from where had fallen before. इस बार तीर जो पहले गिरा था उससे थोड़ा आगे गिर गया। अभी page number forty six, okay. But it certainly did not hit the target. But इस बार भी जो एरो जो उसने तीर चढ़ाया था वो निशाने पर नहीं लगा। They asked Nasruddin and this must be how you shoot an arrow. फिर सारे दोस्तों ने क्या कहा कि तुम क्या ऐसे तीर चलाते हो? ऑफ कोर्स not, बेशक नहीं। आर्ग्यू नसरुद्दीन, ऐसा नसरुद्दीन ने कहा। Even this aim was not mine, it was the chief guard's aim. इस बार भी वो मेरा एम नहीं था, वो चीफ गार्ड का एम था। चीफ गार्ड यानी कोई प्रमुख दरबान होगा, उसका एम था। Now somebody remark, किसी ने रिमार्क किया, वेल अच्छा, now who's next on the list. तो सूची में अब दूसरा कौन सा नेम है बता दो जरा। Hearing this all the friend burst out laughing. ऐसा सुनकर उसके सारे दोस्त जोर से हंसने हंसने लगे। Nasruddin did not say a word. Nasruddin एक शब्द भी नहीं बोला। He quietly pick up one more arrow. उसने एक दूसरा एरो ले लिया। Again and this time Nasruddin was really lucky. और इस बार नसरुद्दीन लकी था। The arrow hit right on the target. अभी जो एरो था वो बिल्कुल निशाने पर लगा।
Everybody stared at Nasruddin. तीर सीधा निशाने पर लगा। सिर्फ फिर क्या हुआ? हर व्यक्ति नसरुद्दीन को एक टक देखने लगा। क्या हुआ? सारे व्यक्ति जो थे वहां पर खड़े वो नसरुद्दीन के सामने देखने लगे। स्टेड मतलब ताकना। Their mouths agape in amazement. Agape यानी वाइड ओपन। उनका अमेजमेंट मतलब एकदम सरप्राइज, आश्चर्य भाव से उनके सारे दोस्तों के मुंह खुले के खुले रह गए। Before anyone could say anything, कोई भी कुछ भी बोले उससे पहला नसरुद्दीन सेड ट्रम्फेटली। ट्रम्फेटली मतलब विजय भाव से, एकदम with a feeling of victory, एकदम विजय भाव से बोला, did you see that? क्या आपने देखा? It was my aim, ये मेरा निशाना था। यहाँ पर हमारी स्टोरी खत्म होती है। नीचे लिए है न्यू वर्ड, तो उसमें सबसे पहला है क्या है देखो, chatting, then after archery, string, target, defending, amazement and triumphantly. मैंने उसके सारे मीनिंग के साथ नीचे सारे हार्ड वर्ड्स लिखे हुए हैं। वन बाय वन हम उसको पढ़ने वाले हैं। चलो, जो आपको दिखाई दे रहा है ये सारे हार्ड वर्ड्स वो आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। तो चलो सबसे पहला कौन सा वर्ड्स है चलो देखते हैं। फर्स्ट वाला है चैटिंग, उसका मीनिंग है गपशप करना। उसके बाद है बोस्ट, मतलब talk proudly about oneself, बड़ाई मारना। मैच यानी बराबरी करना। आर्चरी धनुष विद्या आगे मैंने समझाया ना। बैंग ऑन मतलब कंप्लीटली। इमिडिएटली उसका मीनिंग है तुरंत। स्ट्रंग, स्ट्रंग यानी फास्टेड विथ स्ट्रिंग, डोरी बांधना। एम, एम मतलब टारगेट, निशाना। डिफेंडिंग मतलब बचाव करते हुए। ब्रस्ट आउट लाफिंग मतलब खूब जोरों से हंसना। उसके सारे फ्रेंड्स हंस रहे थे ना नसरुद्दीन के। अ गैप मतलब वाइड ओपन, खुला हुआ। अमेजमेंट मतलब सरप्राइज, आश्चर्य से। ट्रम्फेटली मतलब विजय भाव से। ओके, चलो अभी मैंने नीचे नोट लिखी है, read and write hard words one time in N B. तो ये सारे हार्ड वर्ड्स आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। तो चलो बच्चों, आपको सारी स्टोरी अच्छे से समझ में आई। Thank you, bye, thank you for watching.